नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से आप vi सिम का एक्टिवेशन कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको थोड़ा फास्ट करते हुए प्रोसेस समझाई है। अगर आपको डिटेल में समझना है कि किस तरह से आप vi सिम का एक्टिवेशन कर सकते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस पूरी समझा दूंगा। अभी के लिए इस वीडियो में हमारे जो न्यू एजेंट हैं उनको समझाने के लिए कि किस तरह से आप अच्छे से एक्टिवेशन कर सकते हैं, कहीं अगर वो रुक जाएं तो हमारा वीडियो देख के उस प्रोसेस को सॉल्यूशन कर सकते हैं। वीडियो में पूरा बने रहिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। चलते हैं अब वीडियो के साइड।
सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर हम मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आ गए हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले ऐप ओपन कर लेना है, vi का जो ऐप है। ऐप ओपन करने के बाद में आप एक्टिवेशन वाले सेक्शन पे चले जाएंगे। एक्टिवेशन सेक्शन पे आपको यहाँ कनेक्शन टाइप में CYN select रहने देना है। यहाँ पर नीचे आप देखेंगे यहाँ पर बहुत से ऑप्शन दिखते हैं आपको। इंटर FRC में हम एक यहाँ पर प्लान सिलेक्ट कर लेंगे। प्लान सिलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको नीचे सिम कार्ड को स्कैन कर लेना है, जो उसका बारकोड रहता है आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे और एक यहाँ पर प्राइम नंबर सिलेक्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमने प्राइम नंबर सिलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पर सिम कार्ड एक्टिवेट करने के लिए नीचे आपको ऑप्शन पे क्लिक करना है। कुछ टाइम लेगा आपका यहाँ पर, इसे प्रोसेस को हो जाने दीजिए। नेक्स्ट आपके पास एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा एड्रेस फिल करना है। जी हाँ, जो भी आधार कार्ड में एड्रेस दिया होगा उसे आप फिल करेंगे। यहाँ पर देखिए एड्रेस फिल कर ले रहे हैं, जो भी आपका वार्ड नंबर है, हाउस नंबर है, वो यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एड्रेस, रोड नेम जो भी रहेगा यहाँ पर आप आधार कार्ड से देख के करेक्ट इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे। लैंडमार्क में आपको आपके नियर बाय जो भी आपके क्लाइंट हैं उनके नियर बाय जो भी मंदिर है, सपोज़ कोई बिल्डिंग है तो वहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लैंडमार्क में आपको यहाँ पर शो कर देना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आपको पिन कोड डाल देना है। पिन कोड और स्टेट यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। नीचे डिस्ट्रिक्ट और सिटी सिलेक्ट करने के बाद में लोकल एड्रेस में आप टिक कर देंगे तो ऑटोमेटिकली नीचे आपका एड्रेस जो है वो फिल हो जाएगा। स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आगे बढ़ाना है। जैसे ही आप नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आगे बढ़ाएंगे, टोटल नंबर ऑफ कनेक्शन आप यहाँ वन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम, क्योंकि हमें vi का सिम एक्टिवेट करना है, यहाँ पर हम सिलेक्ट कंपेटिटर कनेक्शन पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हमें और कनेक्शन टाइप आप वन रखेंगे। प्रोफेशन ऑफ सब्सक्राइबर में आप यहाँ सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करेंगे। जो एम्प्लॉय हैं हमारे वो सेल्फ एम्प्लॉयड है। साथ ही एफ का आपको प्लान यहाँ शो होगा। अब एट लास्ट में आपको एफआरसी का जो पे अमाउंट रहेगा उसे पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम total F R C recharge two sixty nine rupees show कर रहा है। यहाँ पर आप अपना एम पिन डालेंगे और एम पिन डालने के बाद में आप यहाँ पे वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। पे वाले बटन पे आपको क्लिक करने के बाद एक डिक्लेरेशन शो होगी, इस पे आपको यस और नो पे टैप करना है। यहाँ पर हम यस पे टैप करेंगे और I agree करते हुए प्रोसेस को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर आपको एक अल्टरनेटिव कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना है और जिस भी मेंबर का आप डाल रहे हैं तो यहाँ पर हमने फैमिली मेंबर सिलेक्ट किया है, तो फैमिली मेंबर्स का मोबाइल नंबर पे ये एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी यहाँ आपको फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद नेक्स्ट वाली बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ एक फिर से डिक्लेरेशन आ जाएगा, आपको इस पर टिक मार्क करते हुए नेक्स्ट करना है। अब आपको यहाँ पर जो एजेंट है उनका यहाँ पर एक कैप्चर फ़ोटो ले लेना है। इसके पहले भी मैंने वीडियो में बताया हुआ है, वाइट बैकग्राउंड में लेंगे तो आपका फ़ोटो जल्दी सेलेक्ट हो जाएगा और ओटीपी एक आएगा, उसे यहाँ पर आपको फिल कर देना है। मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया है, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ आपको लास्ट में एक सक्सेसफुल
करेंगे। यहाँ आपको लास्ट में एक सक्सेसफुल का मैसेज शो हो जाएगा। इस मैसेज का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपको कोई प्रॉब्लम है एक्टिवेशन से तो आप इस नंबर से उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हैं, जो एक रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पर शो होता है। तो दोस्तों इस तरह से आप एक सिम एक्टिवेशन कर सकते हैं vi सिम का। इसके पहले भी मैंने अपने चैनल पे जियो सिम का एक्टिवेशन का वीडियो बनाया हुआ है, तो उसे भी ज़रूर चेकआउट करें। मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू इन्फॉर्मेशन और वीडियो के साथ में, तब तक तो बने रहिए हमारे चैनल पे और देखते रहिए। Thank you.